हेलो दोस्तों, फिर से एक नया वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए या हवलदार पोस्ट के लिए, दोनों में से किसी भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं और आपको फॉर्म में सिग्नेचर अपलोड करने में दिक्कत हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है। जैसे आप सिग्नेचर अपलोड करते हैं तो कुछ इस टाइप से आपका एरर शो होता है। आपका जो सिग्नेचर का विड्थ और हाइट होता है वो आपका सही से सेट नहीं हुआ है, ऐसे आपको यहाँ पे बोला जाता है। तो आपको कैसे इसका विड्थ और हाइट आपको सेट करना है, आज के वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अगर आप मोबाइल से ये फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो आपको मोबाइल से कैसे इसका विड्थ और हाइट आपको सेट करना है बताया जाएगा। साथ में अगर आप लैपटॉप या पीसी से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो आपको लैपटॉप या पीसी में आपको कैसे रिसाइज करना है ये भी आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक वॉच करेंगे ताकि आप मिस्टेक फ्री signature अपलोड कर पाएंगे। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको करना क्या है, अगर आप मोबाइल से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये एप्लीकेशन है जिससे आप रिसाइज़ कर सकते हैं अपना मोबाइल से ही। बाद में मैं बताऊंगा कि लैपटॉप या पीसी या मोबाइल से तीनों से आपको कैसे रिसाइज़ करना है। ये जो एप्लीकेशन होता है बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, अगर आप इससे रिसाइज़ करना चाहते हैं तो इसे रिसाइज़ कर सकते हैं। मोबाइल से आपको रिसाइज़ करने के लिए ये एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना होगा। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सिग्नेचर को रिसाइज़ करने के लिए आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना होगा फोटो को। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, कोई भी आपको यहाँ पे सिग्नेचर को आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे सपोज मैं इस वाले सिग्नेचर को यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, डेमो मात्र के लिए यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ये जो सिग्नेचर होता है यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लिया हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको रिसाइज में क्लिक कर देना है। रिसाइज में जैसे क्लिक करेंगे देन यहाँ पे आपको ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है। इसके पश्चात आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा रिजोल्यूशन एंड फाइल साइज। तो यहाँ पे आप कस्टम में क्लिक करेंगे, सिंपली आप यहाँ पे कस्टम में क्लिक करेंगे। इसके पश्चात आपको इसका जो विड्थ होता है वो आपको रखना है 600। तो सिंपल यहाँ पे मैं 600 टाइप कर देता हूँ, कुछ भी यहाँ पे नहीं करना है, बस आपको सेट करना है विड्थ और हाइट और साथ में इसका जो फाइल का जो साइज होता है तीनों एक साथ आप यहाँ पे सेट कर पाएंगे। सबसे पहले आपको इस वाले बॉक्स में अनटिक करना है। बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे टिक करके रिसाइज करते हैं तो दिक्कत होता है, तो आपको अनटिक करना है। देन यहाँ पे आपको यहाँ पे इस प्रकार आपको यहाँ पे टाइप कर देना है, यहाँ पे आपको 600 टाइप कर देना है, यहाँ पे आपको 200 टाइप कर देना है। फाइल का जो साइज होता है वह हमारा 20 के बी से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए, नहीं तो अपलोड नहीं होगा। फाइल का साइज़ आपको यहाँ पे 20 के बी से ज़्यादा नहीं रखना है, 10 के बी से आपको कम नहीं रखना है। यहाँ पे के बी में आपको टिक करना है, देन यहाँ पे आपको ओके में क्लिक कर लेना है। सिग्नेचर को आप सेलेक्ट करेंगे, आपका सिग्नेचर रिसाइज हो चुका है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा सिग्नेचर यहाँ पे रिसाइज हो चुका है। 600 और 200 के बीच में इसका विड्थ और हाइट सेट हो चुका है। यहाँ पे 19 के बी में कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ पे मैंने 20 के बी में कन्वर्ट किया था, पर यहाँ पे 1 के बी थोड़ा सा कम हो जाता है इसमें, तो इससे कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। इसके पश्चात आपको सिंपल यहाँ पे आ जाना है गैलरी ऑप्शन में और आपको सेव कर लेना है। ये जो सिग्नेचर होता है आपको यहाँ पे अपलोड कर लेना है अपना गैलरी में। अब चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि लैपटॉप, पीसी और मोबाइल तीनों से आपको कैसे रिसाइज करना है।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लैपटॉप, पीसी और मोबाइल से रिसाइज करने के लिए आपको करना क्या होगा, गूगल में आना होगा। गूगल में आने के पश्चात आपको यहाँ पे सर्च करना है फ़ोटो रिसाइज़र, या आप यहाँ पे फ़ोटो रिसाइज यहाँ पे आप सर्च करेंगे। सबसे पहले आपको ये जो साइट होता है इसको क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप फ्री में आप क्या कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं कोई भी आप फ़ोटो या सिग्नेचर को। इसके पश्चात आपको सिंपली ऊपर के स्क्रॉल करना है, यहाँ से आपको सिग्नेचर को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं कोई एक यहाँ पर सिग्नेचर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं ये जो वाला जो सिग्नेचर होता है यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे मैं इस वाला जो सिग्नेचर होता है यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सिग्नेचर आप जैसे सेलेक्ट करेंगे इसके पश्चात आपका जो सिग्नेचर होता है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको रिसाइज में क्लिक कर देना है। सिंपल यहाँ पे मैं रिसाइज में क्लिक कर देता हूँ। इसके पश्चात आपको देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो dimension होता है यहाँ पे हज़ार और हज़ार के बीच में इसका dimension है। तो आपको करना क्या है, इसको आपको इसका जो dimension होता है वो आपको सेट करना है। dimension आपको क्या रखना है, यहाँ पे आपको 600 रखना है और आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे छः सौ और दो सौ के बीच में इसका जो dimension होता है वो आपको रख लेना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं छः सौ और दो सौ के बीच में यहाँ पे टाइप कर देता हूँ कुछ इस टाइप से। अच्छे तरह से आपको सिग्नेचर कर लेना है और आपको अच्छे तरह से क्लिक कर लेना है। इसके पश्चात आपको क्या करना है, रिसाइज करना है। यहाँ पे मैं डेमो मात्र के लिए आप लोगों को बता रहा हूँ कि कैसे आपको रिसाइज करना है। तो यहाँ पे मैं कोई भी एक सिग्नेचर को ले लिया और रिसाइज कर दिया। आप लोगों को क्या करना है, अच्छी कंडीशन में जो आपको सिग्नेचर कर लेना है, अच्छी तरह से सिग्नेचर कर लेना है और आपको अच्छी तरह से उसका जो होता है पिक आपको ले लेना है और आपको क्रॉप कर लेना है अच्छी तरह से। इसके पश्चात आपको क्या करना है, रिसाइज करना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं सिग्नेचर अपलोड सेक्शन में आ चुका हूँ। यहाँ पे आपको सबसे पहले सिग्नेचर को अपलोड करने के लिए यहाँ पे मैं कट कर देता हूँ, हटा देता हूँ इस वाले सिग्नेचर को। इसके पश्चात आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको सिग्नेचर को सेलेक्ट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो सिग्नेचर होता है, इन सिग्नेचर को मैंने यहाँ पे रिसाइज किया है। तो सिंपल यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करेंगे तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अपलोड करके इस प्रकार आपको दिख जाएगा। यहाँ पे जो भी आपका सिग्नेचर होता है कुछ इस टाइप से अपलोड हो जाएगा। ऐसे ही देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं दूसरा जो स्टेप को फॉलो करके जो मैंने यहाँ पे सिग्नेचर को रिसाइज किया है, इसको भी अपलोड करके दिखा दे रहा हूँ। तो आपको देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो सिग्नेचर का जो साइज होता है, मैंने यहाँ पे बताया है कि आपका 10 के से 20 के के बीच में होना चाहिए। अगर 10 के से 20 के के बीच में आप नहीं रहेगा तो अपलोड नहीं होगा। आपका कुछ इस टाइप से आपका जो सिग्नेचर होता है आपका अपलोड हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पहला जो स्टेप मैंने बताया है मोबाइल से आपको कैसे रिसाइज करना है, वो आपका ज़्यादा अच्छा होता है। उससे अगर आप रिसाइज करेंगे, उस वाले एप्लीकेशन से रिसाइज करेंगे तो आपका ज़्यादा परेशानी नहीं होगा, आपका आसानी से रिसाइज हो जाएगा। तो इस प्रकार आपको क्या करना है, सिग्नेचर अपलोड कर देना है। I hope आप लोगों को जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करेंगे ऐसे ही अपडेट पाने के लिए। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे।